हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। तो फाइनली साथियों यहाँ पर आईटीआई छात्रों का रिजल्ट जारी हो चुका है, जिसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ और साथ ही साथ ये भी आपको जानकारी देने वाला हूँ कि आईटीआई का रिजल्ट आप अपने मोबाइल से कैसे चेक कर पाएंगे। जिन छात्रों को जानकारी नहीं है कि आईटीआई का रिजल्ट जारी हो चुका है, वो छात्र इस वीडियो को देखकर अंदाज़ा यहाँ पर लगा सकते हैं कि हाँ सचमुच आईटीआई के छात्रों का रिजल्ट जारी हो चुका है, जो बिल्कुल यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इसमें सभी आईटीआई छात्रों का रिजल्ट जारी नहीं किया गया, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, नहीं तो आप बाद में कहेंगे कि सर हमने आपको जानकारी दिया था कि आप हमारा रिजल्ट जारी हो तो आप जानकारी दें, इसलिए मैं आपको ये वीडियो बनाकर दिखा रहा हूँ ताकि आप समझ लो समझ लें कि आईटीआई का जो रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। जैसे कि आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर देख सकते हैं, जो आईटीआई एनसीवीटी की ऑफिशियल वेबसाइट है। अभी हाल ही में कुछ यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जो कि आप यहाँ पर खुद ही देख सकते हैं सीबीटी परीक्षा से रिलेटेड। अब इसमें सीबीटी एग्जाम जो उन्हीं छात्रों का हुआ जो इनका बैक लगा था या जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ। लेकिन आज ही के दिन आईटीआई छात्रों का रिजल्ट का भी बहुत ही बड़ी अपडेट आ रहा है। जितने भी छात्र 2020 में, ध्यान रखिएगा 2020 में एडमिशन लिए थे आईटीआई में और जिनको प्रैक्टिकल और इंजीनियरिंग ड्राइंग के केवल एग्जाम पर प्रमोट कर दिया गया था, उन छात्रों का आईटीआई का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया। तो ये आईटीआई छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। यदि आप भी आईटीआई के छात्र हैं तो आपको ये जानकारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आपने 2020 में एडमिशन लिया है, आईटीआई का छात्र हैं, तो आप एक बार ज़रूर आप चेक कीजिए। अब यहाँ पर बात करते हैं कि आईटीआई का रिजल्ट चेक कैसे करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप जिस तरह मैं यहाँ पर एनसीवीटी एमआईएस लिखकर गूगल में सर्च किया, उसके बाद इस वेबसाइट पे आ गया। इस पर आने के बाद आपको क्या करना है, होम आईटीआई ट्रेनिंग वेरिफिकेशन। तो आपको क्या करना है साथियों, यहाँ पर वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपके सामने तीन ऑप्शन नजर आएंगे, जिसमें पहला ई सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन, उसके बाद सर्टिफाइड ट्रेनी सर्च और यहाँ पर नीचे आपको मार्कशीट वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको सिंपली मार्कशीट वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, यदि आप 2020 के छात्र हैं तभी आप कीजिएगा, अन्यथा आप अदर क्या है मतलब कि 2020 में एडमिशन आपने लिया और केवल वन ईयर का कोर्स करें तो आपका शो नहीं करेगा, क्योंकि ये टू ईयर का जिनका ड्यूरेशन है, अर्थात जो छात्र दो साल का कोर्स कर रहे हैं आईटीआई में और 2020 में उन्होंने एडमिशन लिया है, उन छात्रों का आईटीआई का रिजल्ट जारी हुआ है। आपको करना क्या है, यहाँ पर आने के बाद आपको रोल नंबर या जिसको रजिस्ट्रेशन नंबर बोला जाता है आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद एग्जाम सिस्टम यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप एग्जाम सिस्टम पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। आपको नीचे एनुअल वाले पे क्लिक करना है। जैसे आप एनुअल वाले पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको वन और टू दिखेगा। तो यदि आप फर्स्ट ईयर के छात्र होंगे तो फर्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, और, और यहाँ पर आपको मैं बता दूँ तो केवल फर्स्ट ईयर का ही जारी किया गया, सेकेंड ईयर पर करेंगे तो आपका शो नहीं करेगा, क्योंकि सेकेंड ईयर का 2020 के छात्रों का अभी तक एग्जाम ही नहीं हुआ है तो उनका शो नहीं करेगा। तो आप फर्स्ट ईयर पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर वालों का जारी हुआ है। अब जैसे सर्च पे क्लिक करेंगे आपका रिजल्ट आपके सामने शो करने लगेगा। यदि आपको रिजल्ट देखने में किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी।